इससे पहले कि कुछ समझ में आए, CISCE ने खेला खेल लिया है, या यूं कहिए कि स्टूडेंट को बहुत बड़े एक सिचुएशन में डाल दिया है, जिसका प्रूफ आप पहले स्क्रीन पर देख लीजिए। यह प्रूफ क्या कहता है, दो बड़े मैसेज को लेकर रखे हुए हैं। पहला कि स्टूडेंट के जो बोर्ड एग्जामिनेशन होंगे वह फर्स्ट एंड फाइनल एग्जामिनेशन होगा, इसके बाद नो इफ्स नो बट्स। क्या इसका मतलब हुआ कि स्टूडेंट के कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन 2024 कैंसिल कर दिए गए। तो बहुत सारे स्टूडेंट जो तेज तर्रार होंगे कहेंगे कि कोई बात नहीं, कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन मेरे तो पेपर बहुत अच्छे जाएंगे, मैंने तो पढ़ लिख लिए या बहुत अच्छे मेरी तैयारी है और मैं बहुत तेजी से तैयारी कर रहा हूँ तो बहुत अच्छे एग्जामिनेशन होंगे, मान लिया। लेकिन कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन के साथ मार्क्स इंप्रूवमेंट के भी एग्जामिनेशन CISCE लेता है, और उन दोनों एग्जामिनेशन के न होने का क्या मतलब है कि अगर स्टूडेंट अनसेटिस्फाइड होते हैं अपने मार्क्स को लेकर तो वे रीइवैल्यूएशन प्रोसेस 2024 में जाएंगे, और रीइवैल्यूएशन प्रोसेस 2024 इतना कॉम्प्लेक्स है जिसमें कि डेमोक्रेसी की उम्मीद न के बराबर है। वही ट्रेडिशनल बातों को जो 2019, 20, 21, 22, 23 में किया गया, 24 में भी किया जाएगा। यानी कि स्टूडेंट के मार्क्स के रीटोटलिंग किए जाएंगे जो भी एग्जामिनरों ने मार्क्स दिए होंगे, और उसके बाद यदि स्टूडेंट अनसेटिस्फाइड होते हैं तो एक लंबा प्रोसेस डाल दिया गया है। प्रूफ स्क्रीन पर यह दिख रहा है। अब इसके दो निहितार्थ है कि यदि बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत अच्छी तैयारी के साथ नहीं जाया गया और स्टूडेंट ने बहुत अच्छे अटेम्प्ट के साथ अच्छे मार्क्स नहीं लाए और बाय मिस्टेक अगर किसी कारण से उसके कम मार्क्स आ गए या पास मार्क्स से थोड़े से भी छूट गए तो स्टूडेंट के एक साल पूरे बर्बाद। और यदि किसी स्टूडेंट के तेज तर्रार स्टूडेंट होते हैं बहुत सारे जो 90 प्लस, 95, 97, 98% मार्क्स लाने वाले स्टूडेंट के किसी सब्जेक्ट में 2 मार्क्स, 3 मार्क्स, 4 मार्क्स कम आने से, 5 मार्क्स कम आने से 1% कम हो जाता है। यहाँ पर तो 1% से 2% का ही मैटर करता है। इसलिए बहुत सारे अनसेटिस्फाइड स्टूडेंट रीवैल्यूएशन प्रोसेस में जाते हैं। रीवैल्यूएशन प्रोसेस का अर्थ यह हो गया कि स्टूडेंट को उनके जो एग्जामिनेशन है उनमें भाग लेने के साथ साथ यह पता करने होते हैं कि किस तरह से उनके जो रीवैल्यूएशन प्रोसेस है, यानी मार्क्स अनसेटिस्फाइड है तो आप स्कूलों के थ्रू CISCE को यह क्लेम कर सकते हैं। पहला ऑनलाइन क्लेम है, दूसरा स्कूलों के थ्रू है, तीसरा जो नया रीवैल्यूएशन प्रोसेस है वह कहता है कि स्टूडेंट को इस प्रोसेस के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों माध्यम को पकड़ने होंगे और इसमें भी 100% स्टूडेंट के फेवर में कुछ भी नहीं होने वाली है। स्टूडेंट अब क्या करे इन विकट परिस्थितियों में? देखिए सिचुएशन वाकई में CISCE अपने बर्डन को कम करना चाह रही है। एग्जामिनेशन के बाद 2024 के स्टूडेंट को अब छोड़िए, 2025 के बोर्ड स्टूडेंट जो बोर्ड एग्जामिनेशन होने के लिए पक्का हो गए उसकी तैयारी में CISCE लगती है। वहां पर स्टूडेंट को सबसे पहले अपने आंसर को प्रेजेंटेबल बनाने के साथ अच्छे आंसर्स लिखने होंगे। अब इस समय है जब आप अपने पेपर की तैयारी कर सकते हैं, तो अच्छी तरह से पेपर की तैयारी करिए। कमजोर स्टूडेंट कम से कम पास करने लायक अपने सभी सब्जेक्ट में तैयारी करें और जो तेज तरार स्टूडेंट है मार्क्स के बेहतर अचीवमेंट, बेस्ट एवर परफॉर्मेंस और डिजायर्ड मार्क्स के लिए अपने जो भी आंसर होंगे उनको द मोस्ट प्रेजेंटेबल वे में प्रेजेंट करने होंगे, क्योंकि उसी के आधार पर मार्क्स मिलने हैं। पॉइंट वाइज आंसर के साथ साथ CISCE के जो मार्किंग स्कीम होगी, प्रोसेस वाइज, स्टेप वाइज, फिर कंटेंट वाइज, फ्लुएंसी, एक्यूरेसी, इन सभी पॉइंट, पांच पॉइंट जो फाइव गोल्डन टिप्स कहे जाते हैं, अगर कवर करते हैं तो आपको पूरे पूरे उम्मीद होंगे कि बेहतर ढंग से बोर्ड एग्जामिनेशन 2024 में एक्सेल कर सके। इसी बीच यदि आप जुटे हो और मार्क्स बहुत अच्छा लाना चाहते हैं तो ओसवाल गुरुकुल के 61 सैंपल पेपर ICSE के लिए आप जा सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, यहाँ पर ISC मिल जाएंगे सैंपल पेपर ह्यूमैनिटीज और साइंस सिस्टम के स्टूडेंट के लिए। तो बने रहने, वीडियो को लाइक करने। मैंने बहुत ही खोज के साथ यह बात CISCE के अपडेट में जो छुपे हुए संकेत थे बताने की कोशिश की है आम लैंग्वेज में। तो एक बार फिर रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना याद रखिए।